Welcome back my dear students, today we will start our new chapter of Mathematic Book by Brain Root series. The name of the book is Mathematic Vulven Preprimer. आज हम अपना नया चैप्टर शुरू करेंगे, चैप्टर नमबर 13. और चैप्टर का क्या नाम है? Time Tool. Time Tool. तो चलिए हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं. तो एक बच्चा क्या कह रहा है? Hello Friend, मेरा नाम क्या है? वियांश है. I am 6 year old. मैं कितने साल का हूँ? 6 साल का हूँ. Today I will share the events of a day in SQL. आज मैं आपके साथ क्या शेयर करूंगा? अपने पूरे दिन के events को sequence wise. मतलब एके करके. What I do from morning till night? कि मैं सुबा से लेके शाम तक क्या करता हूँ? The sun is rising in the sky. वो क्या कह रहा है? कि आस्मान में सूरज निकल आया. I wake up at 6 o'clock in the morning. और मैं morning मतलब सुबा कितने बजे उठता हूँ? 6 o'clock उठता हूँ. आप सब कितने बजे उठते हैं? I hope आप सब भी अपने सही time पे उठते होंगे. My day starts with yoga. मेरा दिन किस्से शुरू होता है? Yoga के साथ शुरू होता है. I brush my teeth and take a bath. मैं अपने teeth को क्या करता हूँ? Brush करता हूँ. दातों को brush करता हूँ. और क्या लेता हूँ? बात नहाता हूँ. I leave for school at 7 o'clock. और मैं school कितने बजे जाता हूँ? 7 o'clock. The sun is high in the sky. It is afternoon time. सुरूज बहुत जादा तेज गरम है कब? After noon में, दुपहर में. I came back to home at 2 o'clock and have lunch. मैं घर आता हूँ वापा स्कूल से कितने बजे? 2 o'clock. और क्या लेता हूँ अपना दुपहर का खाना? I take rest for some time. और कुछ time के लिए मैं क्या करता हूँ? आराम करता हूँ. The sun is setting in the evening time. और शान को क्या हो रहा है? सूरज छिप रहा है. I complete my homework. मैं अपना homework क्या होता है? जो स्कूल का काम मिला होता है? मैं उसे complete करता हूँ. Then I play with my friends at six o'clock. और काम कतम होने के बाद मैं अपने friends के साथ खेलता हूँ. कितने बजे? Six o'clock शाम को. The moon and the stars are visible in the sky. It is night time. और आस्मान में चान और तारे चमक रहे हैं. वो कौन सा time है? रात का time है. I have dinner with my family. और मैंने अपनी family के साथ क्या खाया? रात का खाना खाया. Then I go to sleep at ten o'clock. और मैं रात को दस बजे सोने चला गया. तो हमने अभी वियांश का पूरा sequence wise पूरे दिन का क्या देखा? schedule देखा. Now the time for practice. Right. M for morning activity. You do in the morning. A for the afternoon activity. E for the evening activities. and N for the night activities. आपको क्या करना है? यहाँ पे कुछ activities दी हुई है. आपको M लिखना है. उन activities के लिए जो आप morning में करते हैं. और जो आप afternoon में करते हैं. उसके लिए आपको A लिखना है. Evening activity के लिए आपको E लिखना है. और night activity के लिए आपको क्या लिखना है? N लिखना है. तो यह practice आप खुद करेंगे. You have to do by yourself. Next question. Tick right the correct activity. जो activities दी हुई हैं यहाँ पे. जो सही activity है. उसके आपको क्या करना है? Tick करना है. So let's start. In the morning. Morning में. I have lunch, breakfast. तो morning में क्या करते हैं? Lunch करते हैं या breakfast करते हैं? We will make right on breakfast. In the morning we will do breakfast. In the afternoon. Afternoon में. I have lunch, breakfast. Afternoon में क्या करते हैं? Lunch करते हैं या breakfast करते हैं? Yes, you are right. We will do lunch in afternoon. At night I have dinner, lunch. और night में क्या करते हैं? Dinner करते हैं या lunch करते हैं? We will do dinner at night. रात को हम रात का खाना खाते हैं. जिसे हम क्या कहते हैं? Dinner कहते हैं. अब हम बच्चों किसके बारे में पढ़ेंगे? Clock के बारे में. घड़ी के बारे में पढ़ेंगे. The long hand of the clock tells us the minute. घड़ी का जो बड़ा hand होता है, वो हमें क्या बताता है? Minutes के बारे में बताता है. और जो घड़ी का छोटा हाथ होता है वो हमें क्या बताता है आर्ड के बारे में घंटों के बारे में बताता है look at and understand तो अब नहीं कुछ clock है उन्हें हम देखेंगे और क्या करेंगे समझेंगे तो first clock तो उसमें कितना टाइम हुआ है 3 o clock आपको कैसे बता चलेगा ये because जो छोटा हैंड है वो किस पर है 3 पर है वो हमें किस के बारे में बता रहा है आर्स के बारे में और बड़ा हैंड किस पर है 12 पे तो क्या टाइम हुआ है 3 और क्लॉक next same है छोटा हैंड किस पर है 6 पर और बड़ा हैं किस पर है 12 पर तो क्या टाइम हुआ है 6 और क्लॉक The next one small hand is on 10 and the bigger hand is on 12 तो क्या टाइम हुआ है 10 और क्लॉक समझेया I hope आप सब समझ गए Write the time below each clock अब क्लॉक में क्या है टाइम दिया हुआ है लेकिन आपको क्या करना है इस time को खुद लिखना है कि कितना है तो चलिए एक में आपको करके दिखाऊंगी Small hand is on 1 and the bigger hand is on 12 तो क्या टाइम हुआ है यह बजे है 1 o clock So now the next one Small hand किस पर है 4 पर और bigger hand किस पर है 12 पर तो क्या टाइम हुआ है 4 o clock Next two you will do by yourself Draw the hands of the clock to show the given time यहाँ पे कुछ clocks दी हुई है उनके नीचे क्या दिया हुआ है Time दिया हुआ है आपको क्या करने है Clock के hand बनाने है दिये हुए time के according तो पहला time हमें दिया हुआ है 2 o clock तो हम क्या करेंगे सबते पहले हम small hand बनाएंगे बारे में पड़ा I hope आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी So again we will meet in next video Stay tuned Thank you Bye Bye झाल झाल झाल